आपका हार्तिक सोगत है आसा करता हम सौस्ट होंगे अच्छ होंगे दोस्तों भी बालेव का सीड़ीपी सिच्छा साथ सकता थार्टी कोशने सेसन लेंगी जो कि सीटर प्रिछाक दश्टी है आपकी काफी हेल्प करेगा चैनल को स्काइब कर रहा है ब्रैकनू प्रैस कर लें जैसे की नोडिफिशन मादम से आपको विडियो बिलती रहेंगी तो जैसे आधे ब्रैस को सीटर करें आज कम फस्ट कोशनन स्टर करेंगी सिच्छक को बाले वस्ता एवम किस्वरवस्ता में सालिक एवब मानसिक विकास की विस्यस्ताओं एवब उनके प्रभावक कारकों का ज्यान होना आवशक है क्योंकि आप्शन देखेंगे इसके उसे बालकों की कम्यों का ज्यान हो जाता है अधिगम सरल हो जाता है C.I. चात्रों में जिग्यासा उत्पन कर सकता है D.I. अपने इस ग्यान को प्रेरक के रूप में प्रियुक्त कर सकता है तो कोशन मैं पुछा रहा है कि एक सिच्छक को बालेवस्ता वा किस्वरवस्ता में सारिक वा मानसिक विकास की विसेश्ताओं को या उनके प्रावरक कारकों को किस विकास ज्यान होना चाहिए यह कोशन मैं पुछा रहा है और क्यों तो जैसके अब बात करती है एक सिच्छक को किसोरोस्ता वा बालेवस्ता में सारे के वा मानसिक विकास की बिस्यस्ताओं का ग्यान या प्रवारिक कार का ग्यान होना चाहिए क्यूंकि उससे चात्रों का अधिगम सरल हो जाता है तो अंसित्य कारेक्ट हुआ है इसको गोड़ी है हमने याप यह बी अगर कोशन देखेंगे वीडियो को लाइक करते हैं आथ में चैनल को सब्सक्राइब करें प्रेस करें जिसके नॉटिफेशन मातिम से वीडियो मिलते रहेंगी कोशन देखेंगे सिच्छा मनेश्च में अंतर नीत चमता का परिपूरता में विकास करती है यह कतन किसका है A. स्वामी विवेगरंद B. ए C. पेस्टालोजी D. ए रविंद नात तेगोर तो कोशन काफ़ी अच्छा पुछा गया है सिच्छा विकास में अंतर नीत चमता का परिपूरता विकास करती है यह कतन किसका है कतन पुछा गया है तो इसका कोड़ी वरा अंसर हो जाएगा सुवामी विवेगरंद जी ने यह कतन दिया गया है तो अंसर हो जाएगा हो हमारे आपे सिच्धान्त तो कोशन काफी अच्छा पूछा गया है अधिगम के विकास या किस सिच्धान्त में अभ्यास द्वारा सीखने का सरवदिक बल दिया जाता है यह कोशन में पूछा जा रहा है तो जैसके हम पर बात करती है अधिगम के या अधिगम में अभ्यास द्वारा सीखने पर जो कि इस सरवदिक उज़े बढ़ दिया जाता है वो है उद्धीपन अरकुनिया सिद्धान्त तो अंसे से करेक्टर जाएगा यहांपे हमारा B अगला मुश्ण देखेंगे कुट लेविन द्वारा दिया गया अधिगम सिद्धान्त है A आवशक्ता अनुकरम सिद्धान्त B संबंद बाद का सिद्धान्त C चेत सिद्धान्त D कार्यात्मक अनुवंद सिद्धान्त तो कोश्चन पर जाएगा की कोट लेविन द्वारा दिया गया सिद्धान्त या अधिकम सिद्धान्त क्या है या question में पूशा रहा है तो जैसे कि आपे बात करती है 6 सिद्धान्त कोट 11 द्वारा दिया गया अधिकम सिद्धान्त है तो अंसे तक हैक्टर होगा यापे हमारा C अगर कोशन देखेंगे हावड गर्ण द्वारा निम्रकत में से एक को छोड़कर वाकि सभी बुद्धी के लिए बताए गए है A समा माफ कीजिए बासा B स्रजनात प्ता C अंतरव्यक्तिक कोशल D अंतरव्यक्तिक कोशल तो कोशन में कुछ रहा है कि हावड गर्ण द्वारा निम्रकत में से एक को छोड़कर बाकि सभी बुद्धी के लिए बताए गए तो इसमें आपे तीन पॉजिटिव में और एक को छोड़ा गए एक नेगिटिव वही आपका आंसर इसमें पूछा गया है एक को छोड़कर वाकी बुद्धी सितन्द बताए गयें तो हमें एक को जो छोड़ागा है उसी को बताना वही हमारा यहाँ पर आंसर होगा यह कोशिन थोड़ा नेगटिम में पूचा गया थोड़ा गुमागे कोशिन पूचा गया तो इसका गोड़ी अवारी जो अंसर रहेगा यहांपे हमारा B सरजनात अत्ता तो अंसर करेक्ट रहेगा यहांपे हमारा B अगर उसन देखते हैं संकेत अधियम के अंतरगत निम्नलखत सीखा जाता है A. मनोबिज्यन B. A. परसपारिक अनकूलन C. A. बातावर्ड D. A. मनोबिज्यन तो कोश्चन बचा की संकेत अधियम के अंतरगत निम्नलखत सीखा जाता है यह कोश्चन बचा किसके अंतरगत सीखा जाता है यह कोश्चन में पूछे जा रहे तो जसके आप बात करती है परमपारिक अनकूलन के द्वारा सीखा आता है तो अंसर कर्क्ट रहे गए आपे हमारा B परमपारिक अनकूलन तो अगला कोशन देखेंगे मुल्यांकन का उद्देश है A. बच्चों को उत्तिर वा अनुतिर गोशित करना B. बच्चा क्या सीखा है जाना A. बच्चे के सीखने में आई कटनाई को जाना B. बच्चे को उत्तिर वा अनुतिर गोशित करना भी होता है और बच्चे ने क्या सीखा या किस पकार से सीखा या किस पकार से जाना या भी मुल्यांकन का उत्देश होता है बच्चे के सीखने में आई कटनाई को भी जांचना मुल्यां करना का उत्देश होता है तो इसके गोड़ी और आंसीता करेक्ट हो जाएगा उपरेक्ट सभी तो आंसर हो जाएगा है यह अपरा D अगर उच्छन देखेंगे बालक में संप्रत्य होते हैं अगर उच्छन देखेंगे बीडियो का लाइक करते हैं चैनल को स्काइब करेंगे बैएगर प्रेस करें जैसे कि डॉटफिय मादिम से आपको बीडियो मिलती रहेंगी कोश्चन देखेंगे निमनलगत में से या निमनलगत में स्रजन सीलता का प्रमुक तत्व क्या नहीं है तो कोश्चन नहीं में पुचा क्या है अप्शन देखेंगे तो कोश्चन पुचा कि निमनलगत में स्रजन सीलता का प्रमुक तत्व क्या नहीं है क्या नहीं तद तो पूछा गया तो इसके बड़े वारा आंसर करेक्टो न चाहिए अनुसासन नहीं है तो आंसर करेक्टो जाएगा यहाँ पर हमारा B अगर वोश्य देखेंगे बुद्धी को प्रवावश्यत करने में प्रमुक रूप से बल दिया गया है यह अमूर चिंतन की छमता पर B.A. नुड़न ले सकने की कुशलता पर C.A. नविन परसितियों के साथ समयोजन की छमता पर D.A. उपरुक सभी पर तो कोशन काफी अच्छा पूछा गया है कुशन की बुद्धी को परिवासित करने में पुर्मक रूप से बलुद दिया जाना चाहिए यह दिया गया है यह कुशन में पूछे जा रहा है तो जैसे के हम बात करती हैं अमूर चिंतन की छमता पर नुड़न ले सकने की कुशलता पर नवीन परस्तियों के साथ समयूर करने की छमता पर तो इसके कोड़े वारा आंसर करेक्ट होना चाहिए उपरुक्त सभी पर तो आंसर होगा यहापे वारा डी अगरोशन दिखेंगे प्याज की संग्यानात्मक विकास की मूर्थ सक्रेटव अवस्ता का काल होता है ए जीरो से दो वर्स बी ए दो से साथ वर्स सी ए साथ से ग्यारे वर्स डी ए ग्यारे से पंद्रे वर्स तो कोशन मुशा है कि प्याजे की संग्यानात्मक विकास का विकास की मूर्थ या मूर्थ सक्रियाद वास्ता का काल पूछा गया है कोशन में तो जैसे के आपे बात करती है प्याजे जी के अनुसार संगेनत बिकास की मूर्थ सक्रियाद वास्ता का जो काल दिया गया है हुआ है कि 7 से 11 वर्स तो अंसर रेक्ट होगा है यहापे हमारा C पूछा दिखेंगे सामन बुद्धी बालक की बुद्धी लबदी होती है E A 130 से अधिक B A 111 से 120 C A 91 से 110 D A 71 से कम तो कोशन पूछा जा रहा है की सामन बुद्धी बालक की बुद्धी लबदी कितनी होती है इस काल दिया कोशन में समझेंगए पर बात करते हैं, सामान बुद्धी बालक की बुद्धी लब्दी ये आईकुली लेवल चो होता है, वो 91 से 110 होता है, और किसी कोशन में आपको 90 से 109 भी मिल जाएगा, तो यही हमारा अप्रक्ष होता है, यही हमारी बुद्धी लब्दी होती है, तो इसका गोड़ी हमारा क्रेक्टर जाएगा यहांपे हमारा C, अगला उशन दिखेंगे, समयोन की पकरिया है, A गतसील, B इस्तर, C इस्थापन, D इसमानसिक, तो कोश्चन काफी अच्छा पूछा गया, समयोन की पकरिया क्या है, यह कोश्चन में पूछा जा रहा है, तो जैसके यहांपे बात कर करती है, समयोन की पकरिया गतसील होती है, तो अंसर रख्रेक्टर जाएगा यहांपे हमारा A, अगला उशन दिखेंगे, बालकों द्वारा, सो अनवावों द्वारा, लाव प्राप्ति की युग गिता प्रड़ाम है, A मानसिक विकास का, B पिछड़े पन का, C मानसिक समस् का, D.A., सामाजिक विकास का, तो कुश्चन पूछा जा रहा है, कि बालकों की द्वारा, सो अनवावों द्वारा, लाव प्राप्ति की, युग गिता प्रड़ाम क्या है, यह कुश्चन में पूछा रहा है, यह किस प्रकार से ही है, तो जैसके इसके बात करती है, मानसिक विकास का बालकों के दुवारा सो अनुमाब दुवारा लाप्राप्ति की योकिता का परड़िडाम है तो आंसर करेक्ट लिएगा यहां पर हमारा ए वीडियो को लाइक करते हैं साथ आत्मे कोश्चन दिखेंगे निमनल खत्मे से यह निमनल खत्मे संबेग नहीं है नहीं में कोश्चन पुछा गया है ए बह बी ए क्रोद सी ए भूँक डी ए पलायन तो कोश्चन पुछा के निमनल हमें से कौन सा संबेग नहीं है इस फिकास से कोश्चन पूछा गया है तो question नहीं हो, पूछा गया है, एक यहां पर संबेग नहीं होगा, बाकित तीन यहां पर है, तो ज़सके हम बात करते हैं, संबेग के बात करेंगे, तो यहां पर हमारा, यह संबेग है, क्रोध भी संबेग है, और भूग भी संबेग है, तो जो हमारा संबेग नहीं होगा, व अगला कुछ देखेंगे, नेमने लुक पैसे ब्यक्ति की हुआ है कौन सी योग्जिता या सक्ति है जिसके द्वारा वह है नवीन रचना उत्पादन करता है, यह कुछ नहीं पुछा जारा है, यह कुछ नहीं पूछ जारा है, तो नवीन रचना उत्पादन करता है, यह कुछ नहीं पूछ जारा है, तो नवीन रचना उत्पादन की बात किया रही है, तो जैसे के आपके बात कुरते हैं, यहांकि इसार हुआरा आनसर होज़ेए, अगरा कोशन दिखेंगे, समाजि करद हो है, बैक्ति करण एक ही प्रक्रिया के दो पहलू है या कतन है D.A. D.V. B.A. Rousseau C.A. MacIver D.A. Thorndike तो question में कतन पुछा गया है समाजी करण बैक्ति करण एक ही प्रक्रिया है के दो पहलू है या कतन किसके दुआरा कहा गया या कोश्चिन में पूछा जा रहा है तो इसके अकोड़ें बात करती है मैंका इक ही प्रक्रिया दुआरा या कतन दिया गया है तो answer करण प्रक्रियागा यहां पर मारा C अगला कोश्चन देखेंगे मनो लेंगे की बिकास का मनो बैग्यानिक सिद्धान्त किस ने दिया है अगला कोश्चन देखेंगे अगला कोश्चन देखेंगे विद्ध्याले बातावड में निम्नलग में से किस का बुद्धी पर सबसे अधिक प्रवाब पड़ता है A. अनुस्वासन B. पाठिकरम C. पाठिकरमेतर क्रियाए D. पंसान क्रम विद्ध्याले बातावड में निम्नलग में से किस का बुद्धी पर सबसे अधिक प्रवाब पड़ता है यह कुश्चिन में पूछ आज रहा है तो जैसके हैं पर बात करते हैं सबसे अधिक प्रवाब पड़ता है वो है पाठिकरम का तो अंसर मारा क्रेक्टर होना चाहिए हैं पर हमारा B. अगर कुश्चिन देखेंगे बीडियो को लाइक करते हैं साथ मैं चैनल को सब्सक्राइब कर रहा है जिसके नोटिक्शिन मत दें तो आपको बीडियो मिलती रहेंगी और बीडियो को जैसे हां सेयर करें जिसके जोबी स्टुएंट सीटर प्रिशा की त्यारी कर रहें उनके लिए बीडियो काफी हल्पल सावित हो तो कोशन देखेंगे छात्रों को नवीन पार्थिय बस्तु हो सीखने से पहले आप क्या करेंगे A. सीखने के नियम बताएंगे B. नवीन उदानड देएंगे चात्रों के पूर्व ज्यान इस्थर को पहचानेंगे B. नवीन विदियों का प्रियोग करेंगे तो काफ़े इच्छा कोशन पुछा गया है चात्रों को नवीन पार्थिय बस्तू सीखने से पहले आप क्या करेंगे आप मैं को समसकते है कि अगर आप छात्रों को नवीन पार्ठे बस्तों सिखाना चारते हैं तो उससे पहले आप क्या करेंगे यह कुश्यन में पूच आ रहा है तो जैसे के हम भी बात करते हैं अगर आप टीचर हैं तो आपको पहले छात्रों के पूर्व ग्यान का इस तरको पहचानेंगे तब हम यह नवीन पार्ठे बस्तों सिखाने से पहले यह करिया करेंगे तो अंसे सा करेक्टर होगा यहाँ प्यमारा सी अगर देखेंगे बुद्धी परिच्छण के लिए पहला परिच्छण नियमन लुग में से कौन सा है ए है तुरसा साफ नहीं है पर्मन मेरिल स्केल पर्मन इस्टेन फोर्ड रिवीजन बी दिया गया है सी ए बिने साइमन परिच्छण डिये वर्ड लंदन रिवीजन यही है एक वार और देखेंगे ए दिया है पर्मन मेरिल स्केल बी ए पर्मन इस्टेनफोर्ड रिवीजन सी ए बिने साइमन परिच्छड डिये वर्ड लंदन रिवीजन तो कोश्चन थोड़ा सा अच्छा पूछा गया है बुद्धी परिच्छड के लिए पहला परिच्छड नेम इसमें से कौन सा है या कोश्चन मैं पूच गया है या कोश्चन के इस पर समझेंगे पहला पःच्छड किया गया है तो इसके वारा और आंसर जो होना चीँए वो औरक्त होगा C. बिने साइमन परिच्छड अगला कोशन दिखेंगे प्याजे के बौधिक विकास के पूर्व संप्रत्यात्मक चरड की अविदी क्या है A. जनम से दो वर्स तक B. A. दो से चार वर्स तक C. A. चार से साथ वर्स D. A. साथ वर्स से बारे वर्स तो कोशन परिचे रहा है कि प्याजे के बौधिक विकास के पूर्व संप्रत्यात्मक चरड की अविदी क्या है यह कोशन में पूछा रहा है तो जैसे कि हम बात करती है प्याजे के बहुतिक बिकास के पूर्व सप्रित्यांत्मक की जो अभिदी है या चलड़ की जो अभिदी कहलाती है वह हैं दो वर्स से चार वर्स तो अंसर वर्णा करेक्टर जाएगा बी दो वर्स से च्छार वर्स अगर आपको देखेंगे वीडियो को राइक करते हैं साथ याद में चैनल को सब्सक्राइब कर लें कोशन देखेंगे मुल्यांगन का मुख्य प्रोजन क्या है यह चात्रों की बेक्तिक की पैचान करना दिया अधिकम प्रक्रिया की प्रभावसीलता को बढ़ावा देना सिय समाज में हो रहे दंगों को कम करना दिया उप्रक्त सभी तो कोशन पूशा जा रहा कि चात्रों का मुख्य प्रोजन क्या है यह कोशन में पूछा जा रहा है तो जसके भी बात करती है अधिकन पर किया कि प्रणापसीलता को बढ़ावा देना मुल्याकन का मुख्य प्रियोजन है तो अंसर वारा करेक्टर हो जागा यहाँ पर हमारा B अगर वोशन देखेंगे बालक की किस अवस्ता में माहनसिक विकास बहुत तीव प्रिता से होता है यह कुश्चन में पूछे जरा है के बात करते हैं जो माहनसिक विकास होता है वो काफी तीव प्रिता से होता है जो कि बाले वस्ता में तो अंसर वारा करते जागा A. बाले वस्ता अगर वोशन देखेंगे Qution बुखे जारहा कि बालग सरुपरिथम कौन सी क्रिया सीखता है, यह Qution में पूचा रहे ह। ज़र्शन के भी बात करती हैं, बालग जो सरु प्रिथम क्रिया सीखता है, वो बहव पुर्दक्रशन करना सीखता है, तो अंसर मारा खरेक्टर जागा है हमारा A, अगरा Qution दिख करना तो question पूछा जा रहा कि पर्थिश्य सिच्छा बिवार में किसे सामिल नहीं किया जाएगा question negative में पूछा गया है और इसके according आंसर देना तीन positive में answer होंगे और एक negative होगा तो वही हमारा option के according negative answer हो जाएगा तो जैसे के हम बात करते हैं कि पर्थिश्य सिच्छा बिवार में जो सामिल नहीं किया जाना चाहिए वह है अमारा बार्सिक योजना या नियोजन करना तो answer correct होगा यहां पर हमारा D अगर question देखेंगे साइक सामिगरी के प्रियोग से A. रोचक बन जाता है B. ग्यान इस्ताई होता है C. यह सरल बन जाता है D. यह उपरुक्ट सभी बाते जैसे कोशने में जा रहा कि साइक सामिगरी के प्रियोग से बिषय जो कि सरल बन जाता है तो अंसर मारा करेक्ट जाएगा अगर वोशन देखेंगे कच्छा कच्छ प्रक्रियाओं में कैसा बिवरण माफ कीजे बातावर्ड विध्यातियों की निश्पतियों को उच्छ इस्तर पर प्रोसायत करता है तो जैसे कि आपे बात करती है लोग तांत्रिक बातावर्ड है जो कि कच्छा कच्छ प्रक्रियाओं में विध्यातियों की निश्पति को उच्छ इस्तर पर प्रोसायत करता है तो आंसितर करक्ट होएगा यहाँ पर हमारा डीद अगला उश्ण देखेंगे किस चिंतन में ब्यक्ति की किसी गटना तैथ अत्वा बस्तु की सच्छाई सुखार करने से पहले उसके गुड़ दोस की परक कर लेता है तो कोशन में पुशा जारा कि किस चिंतन में ब्यक्ति किसी गटना तैथ अत्वा बस्तु की सच्छाई सुखार करने से पहले अत्वा बस्तु की सच्छाई सुखार करने से पहले उसके गुड़ दोस है जो की परक लेता है तो अंसर हमारा करेक्ट होगा यहाँ पर हमारा बी अलोशन देखेंगे विध्याला में विध्यारतियों को कैसे अभिप्रेद करना उचित है अ. चुनि गया अध्यान द्वारा बियरे परसंगिक अध्यान द्वारा दे इइ सौस्वर अधिगम द्वारा तो कोष्चन काफ़े अच्छा पूछा गया है कोष्चन में जाए जह रहा कि कि स्वास्वार अधिगम द्वारा विध्याला में विध्यारतियों को प्रविर्त या अभिप्रविर्त करना चाहिए तो आंसर मारा करेक्टर जाएगा यहां पर हमारा डी तो दोस्तों सेसर में मारा यहीं पर सवापत होता है वीडियो को जैसे सेर करें चैनल को तो मिलते हैं नेक्स सतन में, नेक्स वीडियो में, जेहन दोस्तो, बंदे मात्रम,